इसकारिक्रम के आयोचक हैं पाली जन और आप सभी का स्वागत है जिनवाडी चैनल पर दर्शिकों मध्य प्रिदेश के जिला इंदौर इस्थित श्रेदिगंबर जैन अतेश्य शेद्र बनेडिया जी में भगवान महवीर स्वामी जी के जन्मोत्सव के पावन अबजर पर वाशिक मेला महुत्सव के तरगयत तेरह द्वीत महामंडल विधान महामहुत्सव का भवया यूजन किया गया 29 मार्श से प्रहरम होकर 6 अप्रेल तक चले इस महामहुत्सव में परम पोज्या आरिकशिरी कीर्थिशिरी माताजी के पावन सानिध्य में असंग के भक्तों ने परिवार सहित से भागि स्वामी जी के जन्वोत्सव के पावन अवजर पर परम पोज्या आरिकशिरी कीर्थिशिरी माताजी के पावन सानिध्य में मध्य प्रदेश के जुला इंदौर इस्थित श्री दिकंबर चैन अतिश शेद्र बनेडिया जी में वार्शिक मेला महुत्सव के अंतरगट 13 द पांच अप्रेल के दिन की शुरुआत नित्य नियम पूजन के साथ हुई प्रभू के प्रती अपने भावों को प्रकट किया दोनों हाद उपर करेंगे हा लुटी रहा लुटी रहा लुटी रहा रे मेरे बाबा का का जाना लुटे रहा रे रात प्रभू जी मेरे सुपने में आएं इसके प्रात श्रावक्ष रिष्टियों ने विधान मंडल पर अश्ट द्रव्यों से पूजन करते हुए श्रद्धभाव के साथ अर्खय एवं श्रीपल समर्पित किये ओम रेम कुंडला दीप मद्य कुंडल गिरी के बीच दक्षन जी सारुचिक प्रभा नाम शिद्ध कोटपरसिता स्वयम सिद्ध जिनमंदिर व्यों जलादी अरग्यामने रुपाम तेश्वाव देखों जरा ज्यान कितना बराम ओम मेरे पारस प्रभूज किये बावन धराम तर्श करूं मैं तो रोज करूं तर्श करूं मैं तो रोज करूं जुमे रही जहां बोले चदिरमा ओम्रेम कुंडला दीप मद्य कुंडला किरिके पश्चिम अधिशा कीमुवर नाम सिद्ध कूट जिनमंदिर व्यों जलादी अरग्याम निरोपाम तेश्वाव कुंडला किरिके चार दिशा चार सिद्ध कूट जिनमंदिर व्यों जलादी अरग्याम निरोपाम तेश्वाव कुंडला किरिके चार दिशा चार सिद्ध कूट जिनमंदिर व्यों जैमाला पोर्ण अरग्याम निरोपाम तेश्वाव प्रभुभक्ती में सराबोर समस्त शुर्धालू ने पोजन की अन्य मांगले क्रियाएं करते हुए प्रभु के शिरी चरणों में भक्ती भावना के साथ अरग्या समर्पित कर अपने पोन्या कर्मों में व्रिद्धी की ईदर से लेलो शीर अरहंत जी शिद्धी आचर जी उपाद्या जी चमतकाजी साथी महावी जी पदंपुरीत पदिविनमा अनर्गपद प्रापत आए संपून अरग्याम महार्ग्याम देवे अरग्याम निर्पामी ती साहा इसके साथ ही संध्याकाल की पावन बेला में समस्त धर्मिस नहीं श्रावक्ष रेष्टियों ने हातों में मंगल दीप लेकर संगीत बद बातावरण में नाचते जूमते हुए प्रभू की आरती उतारी पंच परमबद भज सुक लीजेप ओ इसलिए बाबा तेरी आरती करूँ हातों में दीप लेकर आरती करूँ अपने दोनों हाँ खोगे तेरी हो रही जे जेकार बाबा हो बाबा तेरी हो रही परस हो मामा तेरा सच्छा है दर्मार बाबा हो बाबा तेरा दर्मार बाबा अरे अच्छे से उपर दोनों हाथ उपर दाली विया के वन टू ठी प्रभू की आरती के प्राहत कारिक्रम में उपस्तित गड़मानिय एवं विशिष्ट जनों का तिलक लगा कर माला पहना कर एवं श्रीफल भेट कर स्वागत्वा सम्मान किया गया आपका स्वागत है श्रीमा भाक्य हमारे बढ़ा हमारा मान आपका स्वागत है श्रीमा भाव के पोशपर प्यार की माला श्रीवर आपको अरपित है आपको अपने श्रीमान आपका स्वागत्वा भाक्तिन रैत्या करते हुए अपने भावो को सभी किसम अक्ष रखा कुला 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 कुले दिखने मेराद कल बददा ओप्याद की महाराद किसम मेराल श्रीमा स्वाण जो दबने दो औ様ताहด कुछwegen आपनाहे किल के दूकल पिलनाओस करदें600, 2020 सेयर निह मकद करदक्त थे. इस दोने हैं आपनी किल रहने नहीं कि आपनेफ़ आपनी किल नहीं इसके साथ ही छे अपरेल के दिन की मांगलिक शिरुवात सौभाग शाली श्रावक श्रेष्टियों द्वारा प्रभू के अभी शेक के साथ हुई प्रभू के मंगल अभी शेक के पशाथ शुद मंत्रो चारण के बीच विश्विशान्ती की कामना से प्रभू की शांतिधारा की गई इसके मध्या ही श्रावक श्रेष्टियों ने उपस्तित परम पूज्या आरिका शिरी केर्थी शिरी माताजी के शिरी चरणों में श्रीफल समर्पित कर मंगल आशिरवाद प्राप्त किया तो वहीं भक्ति मैं वातावरण में समस्त शुर्धालू ने पूजन करते हुए प्रभू की आर्थी कर अन्या मांगले क्रियाएं की परम पूजन की भंगलेएं कुछन कई महिं पीकात करनेएं ओमा आसदेर जा जा सिभीत लगे दाएन ओक्तार एक इशाःत्र जब दाएन, तैजए गानाओ, पारिशना नादिनगराई आपाई कर दगा कर दोructures है औल shaft Bra 5 3 खल Fea यदमानी यदीद मोंधे आी यजिमाने इसपरी ईय है प्रबड़स इस मτεं आ फब ठियो समाने कर दो नलो जर्था कि घर तो हैं तुटर जलो टुटर विट के तुम है तुटो उन्गा कान थात्र जेख थरोगदो ट नंदने को प्राद तुटो टिषरों है विजर डूजका नाशना उन्ट्र खुटटो टिनि कहा ऊंगाальный वादर वाद जर शुक्षा जर शुक्या है कि जरोगू मुष्वान्द करसे. अरनियाधिशें शेक्ष्यृत्रस्री अचिप solidarity. शीक्सिप ऩृत्रस्री अचिपनात्स. भ्यातिशें शेक्षें शेक्ष्थ्त रास्त कि अच्ट कैमाप्षू चै तुप Tomato Pantheer. और भ्यातिस्यृत्रस्तरा andar motion क्लare के नदे नुन केर व्यान के आपता है। इसकी पशाद उपस्तित समस्त भक्तों ने अश्ट द्रव्यों से प्रभू के शरी चरणों में अर्गय समर्पित कर संगीत की बहती बयार के साथ भक्ती न्रयत्या करते हुए प्रभू के प्रती अपनी आस्था के भावों को प्रकट किया अम्रेम्समयकध्वादि अस्ट्रकूण सिध्ध का रुपस्ति न शुदध्यम न अश्था कुट जिनले अख्षा ήपध प्राप्ता आips अक्षेत न अश्था iमेरू प्राभाव पाम्ते ओम्रेमर्चकाध्य दिपके पीछे रुचिकरि परवत्परसितृ शिद्धकोट जिनन मंदिरे आचिक जुो. इसके बाद परमपूजय आरिक शिरी केर्थी शिरी माताजी ने अपनी मंगलवाणी से समस्त भक्तों को अभीबूत किया जिसके पश्चात श्रावक श्रेष्टियों ने परमपूजय माताजी के शिरीचरणू में शिरीफल समध्पित कर आशिरवाद प्राप्त किया किसी भी पंचक ल्यानक में आप जाओगे, उसके पहने ये बताते हैं, चपन कुमारी का चाहिए, कितने चाहिए? चपन कुमारी का कहा से आती है? ये इसी इसी परवत के उपर जो ने रुचिकोगिरी, और यहां से आती है सब के सब माता की सेवा करने के लिए. समय पाय, जिन माता को सेवेस आया. सबस्ट कहिए उनने जिस समय माता के गर्व में बाला काने का होता है, उस समय जो चपन कुमारी का करके जो है माता की सेवा करती है, क्या करती है? इसके साथ भक्तों ने परम्पुजा अरिका श्री केर्थी श्री माता जी के समय माता की सेवा करती है, अपने भावो को रखा. पूरे विधान के दोरान आदरणी परम आदरणी भाईया जी भावेश जी का जो की हर्समर्शी हमें सानित्य और अशिरवाद प्राप्त होता है, मारक देर्शन प्राप्त होता है, एक बार जोड़़ार तालिया. बहुत प्रसन्यता की बात है इतने अच्छे भाव के साथ में यहाँ पर ये विधान संपन्न हो रहा है और आज दोपर में जो जल यात्रा निकलेगी उसके बाद में भगवान के कल्शा पिशेक होंगे उस सब में हम सब शरीक होंगे पुझ्य माता जी का हमें सानीति प्राप्त होगा ही मैं एक बात और कहना चाहता हूं कि इस यह जो यहां की परमपरा है इतना बड़ा मतलब हिंदुस्तान का सबसे बड़ा मंडल विधान यहां पर बनता है और उसकी जितनी तारीव की जाए बनाने वाले जो कलाकार हमारे आ पुरा की भाई बहन यहां पूरे मंडल विधा के उसरवर पूजा में यहां शरीक होते हैं उनके पुन्य की भी बहुत-बहुत अनुमधना करते हैं इसके पशाद प्रभु प्रेमी श्राविका ने अपने स्नेहे एवं श्रध्ध भावो को भक्ति गीत के माध्यम से प्रकट किया एसे चोवी सो को बादम बार प्रणाम हैं सुर्म में सुनाओ सभी को माहा वीरवानिया माहा वीरवानिया बने अजी एक धाम हैं अजितनात भगवान हैं तत पश्राविकाओ द्वारा मंगल कलशो को चिरोधारिय करने के साथ साथ श्रीजी को रत पर विराज मान कर भव्य शुभा यात्रा निकाली गई काल सुपन अजी प्र पादी त किरो खें झाल सुनाओना uta है शुभायात्रा में शामिल भक्तों में प्रभु के प्रती उनकी भावों को इस पश्ट रूप से देखा जा सकता था बेंडवाजो, धोलनगाडों एवं संगीत बद वातवरण में प्रभुभक्त भक्ती नुर्यत्या के माध्यम से अपने श्रध्ध भावों को प्रकट करते नजार आ रहे थे लुआ प्रतों में प्रमाट करें प्रेश जाओ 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 कर दो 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 दो, बेंड बाजो न्एकरी बीच नाश्टे थिरक्ते भक्तों के साथ शोभायात्रा कारिक्रम इस्थल पहुची जहां भक्तो द्वारा शिरीजी की प्रतिमा को शिरुधार्य कर पांडुक शिलाप पर विराज मान गिया गया इसके साथ ही विश्ष्ट जनो द्वारा वीप प्रजलन किया गया मुझा मिली गाया मन कामी ये दुनिया क्या जाने मेरी लागी प्रभुजन पे ये दुनिया क्या जाने क्रभी लगी मेरी प्रभु की जब जे खई भावरी में तो तब जे क्रचा भी लगी मेरी प्रभु की जब जे खई भावरी में तो तब जे प्रभी में मुझे डोरी जब जे ने आचा तोड़ा जद जे नविकार मंत्र है न्यारा इस नीला तो को तारा नविकार मंत्र है न्यारा इस नीला तो को तारा इस माहा मर्स्री का जाप करो कव सल से मेरे किनादा नवो अरिहां सारं नवो पिसारं नवो आयारं नवो बचायारं नवो नवो ए सबसारं नवो नवो आयारं सबसारं पिसो पंचिनमों कारों सबपाव पनाशिरों मंगिनानंच सबसी पडममह वैरी मंगलं मंदिर प्रांगर की विशिष्टाओं को एक बालक द्वारा बड़े ही सुन्दर रूप से प्रस्तुत किया गया जिसके पशाद मंचा सी विशिष्ट चनों का दुपट्टा पहना कर स्वागत वा अभिनंदन किया गया यहाँ पर तेरा दी मंदल विधान मांड़ा जाता है जो कि 80 किलो चावल की चूरी से राद भर वेट कर बनाया जाता है और यह मंदल विधान की याड़ दी उसी पूजा भी की जाती है और इस पूजा में यहाँ की ट्रस्ट कमिटी का भी बहुत बड़ा योगदान जाता है वैसे मैं आपको बता दू कि यह मंदिर किसी मानो द्वारा निर्मित नहीं है किसी कारिगर, किसी कलाकार या, किसी बिल्डर द्वारा भी नहीं बना गया है यह मंदिर देव भूमी से उड़कर आया है और कोई नहीं जानता कि यह मंदिर कैसे खड़ा है, नहीं इस मंदिर की नीव है और यहाँ से तीन किलो मिटर दूर एक देपालपूर छेतर है और हमारे अजितनात भबाप मूर्ती और वहा के चंदाप्रुबभा भबा बू की मूर्ती सम्काली है और वह भी अे एक अतिशा च्छेत्र है क्योंकि वहाँ पर एक बार दो मंदिर हुआ करते थे और एक बार एक मंदिर महा आग लग गई थी तो उस मूर्ती के पुजारी ने वहां की मूर्ती उठाकर दूसरे मंदीर में ले जाकर इस्थापित की लेकिन उस पुजारी ने जब उस मूर्ती को उठाया तो उस मूर्ती का वजन फूलों के समान हो गया और एम जब उस मूर्थी को ले जाकर नवीन मंदिर में स्थापित किया गया तो वहां मूर्थी में से दूद की तहराए बेहने लगी आपका स्वागत है श्रीमा आपका स्वागत है श्रीमा आपका स्वागत है श्रीमा आप पधारे भाग्य हमारे बढ़ा हमारा मा आपका स्वागत है श्रीमा भाव के पोश पर प्यार की माला श्रीवर आपको अरपित है आपको अपने बेच में पाके हर कोई यहां गर्वित है अभिनंदन करते हैं आपका करते हैं सम्मा आपका स्वागत है श्रीमा आपके आने सेहे प्रियवर रिदे बहुत ही आनन्दित है आपकी गर्मा मै उपस्थित आज बड़ी ही अतुलित है आमंत्रण स्वीकार आपने आमंत्रण स्वीकार आपने रखा हमारा मां आपका स्वागत है श्रीमा धर्म के इस उते सब में तुमने उन्याजन है आकर किया तन मन आपका धर्म समर्पित आपने आके सेध किया दान धर्म और सदाचार ही दान धर्म और सदाचार ही आपकी है पहचा आपका स्वागत है श्रीमा विशिष्ट जनों के स्वागत सम्मान के बाद परमपूजयारिक शिरी केर्थी शिरी माताजी ने अपने शिरीमुग से मंगल प्रवचनों के साथ भक्तों को कृतार्थ किया तबी आपने देखा होगा नई तब आजकर यूटूब में आया था वहां के जो हैं समोज स्वागत की जो रचना बर्माते हैं अमोग खिती और अमर खिती दोनों ने वहां के प्रकिष्टा करवाई हैं और वेशनकर वहां पर जब हम छोटे थे तब से भी जो जनवरी में लाष्ट का जो रविवार होता है यहां पर के जिसा पूनम होगरे कुछ नहीं देखते हैं अंतिम जो रविवार है उस रविवार के दिन वहां पर भी मेला लगता है लेकिन यहां पर के मेला में और वहां पर के मेला में अंतर इतना ही है आप लोग जो हैं इस मेला के पूर्व तेरा त्विप महा मंडल विदान करवाते हो मेरा कुछ ऐसा सयोग बना मेरा सपन में में विचार नहीं था लेकिन बनेडिया का नाम मैंने 2000 में ही सुन लिया था क्योंकि निन्यान्व का चतुरमास जब मैंने जलगाओं में किया वहां से वियार करते हुए जब मैं खंडवा आई थी खंडवा में मिल जी चात्रा वास में रोका था इसके साथ ही पांडवक शिला पर विराजमान शिरी जी का कलशा बिशेक एवं शुद मंत्रों चरण के साथ शांतिधारा की गई में परम पूज जिनेंद्र प्रभु को भाव से बंदन करूँ मन वचन कायत्र योग पूर्वक शीश चरणों में धरूँ सरवग्य के वल ज्ञान धारी की सुछवे और में धरूँ तर पशात मंदरशी के शिखर पर मांगलित क्रियाएं करते हुए धर्म धुहजा इस्थापित किया गया जिसके बाद विश्ष्ट जनों ने जिनवाडिक चैनल के माध्यम से अपने अपने विचारों को साजा किया जाजा कार करते हैं अब पावागी अब पावान ने जीन से अपने फॉफ्ट जन्दा जन्दा का सिर्या जन्दा जन्दा का हो जी मोजी बनेडिया जी तीर छेत्र में आठ दिवसी मेला भड़ता है उसमें तेरा दीप मंडल विधान किया जाता है उसमें आसपास के लोग आते हैं पूनम के दिन समापन होता है और उसमें दोनों टाइम का निश्वल्क भोजन रखा जाता है मास्के अंदर में आठ दिवसी तेरा दीप मंडल रखा जाता है जो भारत वर्ष में सबसे बड़ा विधान मंडल होता है समापन वाले दिन सुबह से शाम तक लोगों का यहां आना जाना लगा रहता है पुर्णिमा के दिनिया सभी का आना जाना लगा जाता है बड़ी पुर्णम यहां पर बड़ा दिवस मेला भरता है और मैं सभी लोगों को बनिय शेत्र में इन्वाइट करता हूँ तता यहाँ पर आपके ठेरने करने की पूरी भोजन की बड़ी अच्छे सुव्यासता है तता यहाँ पर आएंगे तो प्राकृतिक सुन्दरता इस शेत्र में बहुत बड़िया है यहाँ बनेडिया जी में मैं दर्शन के लिए आई हूँ जिसके यह मत्व है कि यह मंदिर की प्रतिमा है वो एक हजार आट साल पुरानी है और यह मंदिर कहा जाता है कथाओ के अनुसार कि यह उड़कर आया था जिसे बटारक जी नामक रिशी ने यहाँ पर तल पर उतारा था तल देखकर उसकी सुन्दरता देखकर उतारा गया था दर्शिकों आज आप देख रहे थे परम पूजी आरिक शिरी केर्थी शिरी माताजी के पावन सानिध्या में भगवान महवीर स्वामीजी के जन्मोच्षव के पावन अवसर पर वार्षिक मेला महुच्षव के अंतरकत आयोचित हुए तेरह द्वीप महमंडल विधान मह महा महुच्षव के आनंद प्रदायक द्रिश्य इस महा महुच्षव में समस्त श्रधालूओं ने मांगलिक क्रियाय कर अपने अशुब कर्मों की निर्ज राखी 29 मार से 6 अप्रेल के मध्या आयोचित हुए इस भावय ती भावय महा महुच्षव में अभी समय हैं आपसे विदा लेनी का आपसे फिर मुलाकात होगी फिलहाल के लिए मुझे दीजिया आग्या आप देखते रहें जिन्वारी चैनल जैश्नीर कर दो दो हमा से लावय महा हैं झाल जैश्नीर